नमस्कार मित्रों आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल एक अदम सब की साथ में मित्रों जैसा कि आपको मालूम है आप इस चैनल के माध्यम से नेट यारफ, PGT, PhD, Assistant Professor, अन हिंदी साहित से जो भी आपके एक्जाम होने वाले हैं सभी की preparation कर रहे हैं और मैं आपको best से best देने की कोसिस कर रहे हूँ ओके फ्रेंड आप लोग क्लास को पसंद कर रहे हैं बहुत अच्छा लग रहा है लेकिन मालूम है आपको कि मैं कभी कभी ये गाना गुन गुनाया करती हूँ कि साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला ठक जाए तो मिलकर साथ निभाना तो बस मैं अकेली पढ़ जाती हूँ, कभी कभी मुझे लगता है कि मैं अकेली हूँ बिलकुल लेकिन मुझे कभी कभी ऐसा लगता है कि नहीं आप सभी मेरे साथ हैं और मैं जो चाहती हूँ देखिए अगर एक assistant professor बनता है तो वो एक college में रहकर रह जाता है लेकिन जो माध्यम चुना है, जो YouTube चैनल चुना है, जो online class का जो मैं सपना देख रही हूँ मैं इस platform को बहुत बड़ा देखना चाहती हूँ यह समझ लीजे, मैं इसे बहुत ही अच्छी position पर लेकि जाना चाहती हूँ अगर मुझे इस चीज के लिए सफलता मिली तो मैं इसी को पनी सफलता मानूँगी मैं यहां से हजारों की संख्या मैं चाहती हूँ कि लोग यहां से पढ़कर निकलें और अपने मुकाम को हासिल करें तो इसके लिए आप लोग मुझे advice भी दे सकते हैं क्योंकि आप लोग आप तो समझ यह चुके होंगी कि मेरी भी अभी जो है जरनी स्टार्टिंग में ही है और बट मेरा जो सपना बन चुका है सपना यह है कि मैं इस जिस प्लेटफॉर्म में जुड़ी हुई हूँ यह मैं आगे बढ़ाना चाहती हूँ और इसे बहुत आगे तक लेके जाना चाहती हूँ आप लोग यह मैं समझेगा कि आप लोगों की सफलता मेरी सफलता है मैं आप लोगों की सफलता के लिए सब कुछ कर सकती हूँ भले ही मुझे कितनी भी महनत करने पड़े कितना भी परिश्रम करना पड़े तो आप लोगों को किस तलेकी किस टाइपिंग के क्वेस्टन चाहिए किस टाइप की चाहिए यह आप लोगो मुझे जरूर बताए तो यह क्लास हम Dr. Nagin के तिहाज से ला रहें Patrick Nagon का तिहाज जो हिंदिस साहिति में एक ऐसी famous पुस्तक है जो आपको सभी कहीं का भी कोई असिस्टेंट प्रोफेसर हो तो वो जरूर आपको बताएगा कि हाँ आपके लिए डॉक्टर नगेंद का इतियास वेश्ट है किसी भी एक्जाम को क्वालिफाई करने के लिए लेकिन आपको मालू है आपके एक्जाम का इस समय जो लेवल है जो उसका पैटर्न है उसके एकॉर्डिंग आपको जो ओल्ड सिलेवस है न्यू सिलेवस है दोनों को मिक्स करके पढ़ना है तो मैं यहाँ पे दोनों को लाने की कोईसिस कर रही हूं जैसा कि आप जो 2020 कोई कुष्टन बन सकते हैं वो मैं रखूं ठीक है तो आप लोग जो है जितना ज्यादा प्रोसाहित करें जितना ज्यादा लोग आप लोग जुड़ेंगे उतना ही ज्यादा मैं अच्छा वर्क कर सकती हूं मैं कोसिस कर रही हूं कि जब मेरा अच्छा वर्घ होगा तभी तो लोग जुडेंगे तो मैं खुद कोसिस कर रही हूं लेकिन आप लोगों से क्या advice चाहती हूं आप लोगों से चाहती हूं कि आप लोग जो है मुझे किस वीउय में काम करना चाहिए अगर कहीं पर कोई mistake है तो आप लोग मुझे बता सकते हैं ओके तो चलते हैं स्टार्ट करेंगे बहुत बात हो चुकी है लेकिन एक माध्यम यही है आप लोगों से जुड़ने का आप लोगों से बात चीत करने का तो अब चलते हैं हम अपनी क्लास स्टार्ट करेंगे और इस क्लास यह आज की क्लास, लाष्ट क्लास है आदिकाल से सम्द्धिद इसलिए मैंने इस तना discussion कर लिया है क्योंकि आप मुझे इस पर जो है आप लोगों को आज की यह class है यह आधिकाल की last class है अब मैं आपको आधिकाल की 100 question practice set में दूँगी जिनका answer आप लोगों को comment box में बताना होगा मैं नहीं बताऊंगी आप लोगों को खुद बताना होगा तो यह आज की class है और कल या परसू दो दिन बाद या तीन दिन बाद आपको class मिलेगी डॉक्टर नगेंज की इतिहास से जिसमें आपको 100 question मिलेंगे आज कल के ठीक है उन्हीं की आपको practice करनी होगी आपको answer बताना होगा तो इसलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि आप लोगों की तैयारी इस तरीके से होना चाहिए कि आप लोग कहीं पे खड़े हों तो आपके जो हिंदिस साहिति का subject है उससे देखिए कहानी और समवाद उनकी बात अलग है लेकिन हिंदिस साहिति जो है आपका इतिहास लिखा गया है वहां से आपसे question गलत नहीं होना चाहिए उकी तो चलते हैं आदिकाल की उपलब्धियां जो है आदिकाल जो आपने अब दत पढ़ा है जिसमें हमने सिद्ध साहिति पढ़ा है जैन साहिति पढ़ा है रासो साहिति पढ़ा है गद्ध साहिति पढ़ा है लौकिक साहिति पढ़ा है जो आदिकाल को हमने इस रोप से पढ़ा है इतना विस्तारी रोप किया है हमने सभी कवियों को पढ़ा है उनकी अब जो है सिष्टता उनकी उपलब्धियां किया है जो आधिकाल है उसकी उपलब्धियां क्या है वो हम इस क्लास में देख लेते हैं और इस क्लास को इंड करेंगे आधिकाल से ठीक है और start करेंगे भक्तिकाल को तो भक्तिकाल में फिर हम परदे आधिकाल की question पढ़ लेंगे उसके बाद में हम भक्तिकाल को पढ़ेंगे तो चलते हैं start करेंगे आज की class ओके ये comment मत करिएगा कि मैं बात बहुत ज़्यादा किया आपने उसके लिए माफी चाओंगी तो first है हिंदी साहिती की इतिहास का ये हकाल जो आधिकाल है हिंदी साहिती की इतिहास का ये हकाल जो है जिसका हमने आधिकाल नाम से विवेचन किया है पहले तो मैं आपको बता दूं कि आधिकाल किसने कहा है आधिकाल कहा है आपकी हजारी प्रिशाद दुवेदी जी ने प्रारंभी काल आप लोग मुझे फिर से एक बार बताईएगा अभी मुझे याद ठीक है लेकिन प्रारंभी काल जो है मिस्टरवंदू ने ही कहा है आरंभी काल जो है अब इसमें मैं कन्फ्यूज हूँ ठीक है बट मुझे याद है और साथ ही मुझे एक संधिकाल संधिकाल और चाहणकाल रामकुवार बर्माजी ने कहा है और सिर्फ चाहणकाल ग्रियर्शन ने भी कहा है वहीं जो आपका है संक्रमनकाल तो संक्रमनकाल भी नाम है आदिकाल का ही आपको याद रखना है ठीक है तो यहाँ भी हमने वेचन किया है भासा और साहितिकी द्रश्ट से परियाप्त संपन है या विद्वान प्रामाडिक्ता एवं भासा की विवादों में उलजे रहे हैं कई ऐसी उपलब्धियां सामने आती है जिनका परवरती साहिति पर अपार रिण है यहां पर हम उन पर भासा तथा साहितिकी द्रश्टि से अलग अलग विचार करेंगे तो देखिए इसमें क्या है एक तो रामचन सुक्ल जी है उन्होंने क्या किया है एक तो इसे क्या है फिर उन्होंने जो है फिर क्यों इसको अप्रमाणी कहा है ठीक है अब चलिए देखते हैं भासा रूप और संप्रेशन छमता क्या है इसकी जैसा कि हम आरम में संकेत कर चुके हैं आधिकाल में हिंदी भासा साहिति कफ़रंस के साथ साथ चलती हुई क्रमसा जन भास के रूप में सहित रचना का माध्यम बन रही थी समस्त आधिकाल में दो भासाओं की या समानांतर रचना प्रक्रिया चलती रहने से अधिकांस विद्वान गंभीरता पूर्वक विचार करके दोनों भासाओं के साहितियों को अलग लग करने का अफ्शन नहीं पासके फलि अफ्रंस कहकर तो यह चीजे हैं यहां पर अमने श्टम देखेंगे क्या है और कभी पुराने हिंदी के नाम पर अफ्रंज का परवरती साहिति भी हिंदी साहिति में समिलित कर लिया गया है जब भासा का रूप और साहिति ही अपनी सीमाय नहीं बना सका था तब उसकी नोट करने वाला क्या है देखिए फ्रेंड जो भी फ्रेंड हमारी ये कहते हैं कि मैं साथ साथ ये बताते चलिए कि कुष्जिन कहां से बन सकता है तो यहाँ आप देख सकते हैं यह चीज आपको नोट इस भासा के साथ अपनी भूम पर आगे भी वढ़ने लगी थी फलता अभरंस में सहिती लिखने वाले कवी अवसर पाकर हिंदी में भी करता क्या करते थे दोनों भासाओं में यहां स्परधा भक्तिकाल के आरंब तक चलती रही और अंत में एक दिन ऐसा भी आया था जब अग्जसर हो गये थे कहां से आप आप देख लीजिए अमीर खुसरो से ही बात हो रही है अमीर खुसरो जो है उन्होंने अबरांस का नहीं प्रयोग किया उन्होंने खड़ी बोली का प्रयोग किया है और उन्होंने ही हिंदवी का प्रयोग किया है ठीक है आपको यह याद रखना है जो है अंतिम रचनाकार माने जाते हैं आधिकाल साहित में प्रियुप्त हिंदी की यह बहुत बड़ी सकती है जो इसकी संप्रेशन छमता की सूचड़ा देती है एक विसाल छेत्र की अनेक बोलियों से उसका एक सामाने रूप बिक्सित हो रहा था फ्रेंज अब य हो सकता है कोई भी स्टार्टिंग करे और तयारी कर रहा हो जो इसकी संप्रेशन छमता की सूचना देती है एक विसाल छेत्र की अनेक बोलियों से उसका एक सामाने रूप बिक्सित हो रहा था वहा मिधिला से मेवार तक की व्यापक जन्वासा बनकर जन्मानस को प्रवाव खोल देते थे जन्वासा के प्रियोकी या प्रवर्ती धीरे धीरे जन्जीवन के सभी रूपों को प्रस्तुत करने में समर्थ होती जा रही थी आधिकालीन साहित्त की वासा कठिता से सरलता की ओर जाती हुई भी एक व्यापक रूप ग्रहन करने की ओर बढ़ रही थी हिंदी कवियों की प्रतिवा एकत्तु का अभास दे रही थी मतलब अभ्रंस को छोड़ कर उधर से जो है अब हिंदी की तरफ एक रूप हो गया और सभी जगे के कोने कोने से जो है रचनाकार अब हिंदी में रचनाय लिखने लगे थी क्योंकि आपको मालूम है आप अभ् सरूफ समस्थ हिंदी छेत्र के बोलियां अपने सांस्कृतिक एकता की स्थापना कर सकें अब यहां भी आप देखेंगे एक चीज़ यह है कि कोई अगर सोधालती है मुझे यहां पर बता सकता है कि वो अभ्रंस साहिते से जो है सोध कर रहा है बहुत ही कम मिलेंगे क्योंक अब उसे पढ़ेंगे तो ऐसा लगेगा आपके सामने ही वुर्द्र से चल रहा है लिखा साहिती आदिकाल अभ्रंस में भी वैसा ही लिखा गया लेकिन अभ्रंस वासा हमारे जो है नौलज से परे है उसको हमाई समझने में कठिनता होती है इसी चमतकार के फलसरूप विधे रोम में भी परियाप्ट शंपरश्णे था कभियों ने उन सब्दों को छोड़ दिया था जो घिसे पिटी धार्मिकार्थों को धोते थे ततकालिन जीवन की भामगोम का साथ देने वाली सब्दा वली सरल रूप में भी ससक्त होती जा रही थी उसमें नए वों को व्यंजित करने की सकती वड़ी इस फूर्थी के साथ जन्म ले रही थी सिद्धों की जीवन द्रश्टी तथा इसपष्ट वारिता नाथ पंतियों का हठियों जैनों की अहिंसा चारणों भाटों की प्रस्ष्टियां खुसरों की लोका नरंजनता सब को एक साथ अ नामर्थ जुटाने में तलीन हिंदी भासाना अलंकार की परवाह करती थी न लप्ठना व्यंजना आद की जो सब्द सक्तियां हैं हिंदी उनकी भी परवाह नहीं करती है और नहीं अलंकार की आप हिंदी में जब भी कोई रचना लिखेंगे उसमें इसपष्ट अपने अपने अव्यक्ति देंगे लेकिन उसमें अलंकार स्वता ही आपको दिखने लगेगा यही कारण है कि आदिकालिन साहित की भासा एक और तो रूप भेद होने पर अभेद है और दूसरी और संपेशन छमता में भी वह विजूर है कोई भी अलंकार ऐसा नहीं जो उसमें न उपा आत्मक एक्टा का प्रियास जो पंद्रवी सताब्दी तक पहुंचते पहुंचते पौंड सफल हो चुका था इधियास से मिटाया नहीं जा सकता है अब यहां पे आपने हिंदी भासा को जो उपलब्धी मिली है इसमें तो वह मिली है हिंदी साहित की उपलब्धता क के हिंदी साहित किस तरीके से हिंदी भासा का विकास जो है किस तरीके से आधिकाल में हुआ है। निश्ट आता है कथ्यो और सिल्प, आधिकालिन साहित जन जीवन की जिन अनुभूतियों में प्रगट हुआ था, उनमें परियाप्त विविता थी, अतावा एक भीड का सायस लिखित साहित नहीं है, अब एक सचीतन समाज की सहर इस्थितियों से उत्मन साहित है, यही कारण है कि उसमें जीवन की विविन दसाओं और शचंद प्रगटियों की विविद चित्र मिलते हैं, कथ्यकी द्रष्टी से आधिकालिन साहित में एक साथ कई परंपराओं का उदय दिखाई देता है, अवरंस और संस्कृत की रचनाओं में इन में से कुछ परंपराओं की सु अवश्य हैं, किन्तो उनकी सक्थी और गंभीरता हिंदी की अपनी देन है, समाज की विविन इस्तितियों पर जिष्ट पात करके सहर जीवन का मार्ग सुझाने से लेकर हठियों की साधना तक आधिकाल में मुक्तक का विरूप का जो विस्तार हुआ निश्चे ही उसका पर पंदियों के कावी रूपों को हिंदी छेत्र में निकाल दिया जाए तो फिर भक्तिकाली निरूर पंदियों की गंगा का उदुम बताना कठिन हो जाएगा, क्योंकि जो संत कभी हैं, उन्होंने वहीं से जो है अपना साहित लिया है, उन पर प्रभाव वहीं से पढ़ा है सिद्धों और नाथों का ही प्रभाव देखा जाता है आगी संतों पर, और जो लोग मैदान से ही गंगा को गंगा मानते हैं, जिस पर वर सिवर निकली है, उसे उवर खावर भूम समझ कर छोण देना चाहते हैं, या भूल जाते हैं कि तब उनकी गंगा को जीवन कौन दे अब आपको आधिकाल में स्वैंभू की जो पाउंच चरिव लिखी गई, उसमें भी तो धर में कुरूप दिया गया है, प्राक्रत और अभ्रंस में राउल विल तथा श्रंगार की जो प्रमपरा आई थी, वह भक्तिकाल को प्रोहवित करती हैं, अब यहां पे आपको ये जो है यहां से भक्तिकाल सी होते हुए रीतिकाल तक पहुँची है, नारी के सहसंगार्श लेकर उनके मानसिक सौंदल तक पहुचने की प्रोड़ती भी आधिकाल में पूर्ड वेग से उवरी है, नक्सिक वर्णन, नक्सिक वर्णन मैंने आपको कई बार बताया है, कि नक यहने नाईका द्वारा प्रीतम के पास संदेश प्रेशन स्वकिया और परकिया के प्रेम की सीमाए हैं, यह सब आधिकाल इन सहिति के कथी में अंतर नहीत हैं, इक तो स्वकिया होती है, दुसरी परकिया होती है, अब जब हम नाटक पढ़ेंगे तो उसमें आपको इनके सभी तत यहां पे बहुत ही महत्पूर्ण है आपके लिए इनके कारण अनेक कावी रूपों एवं अलंकारी क्वर्णों की परंपराओं का विकास हुआ है यही वह यूग है जब नाथों का दुरू हट योग कावी भी यदि रच्चा और सुना जा सकता था तो खुसरों की म मनोरंजक पहलियां भी यहां पे जो है वी रस्पूर्ण कविता में भी लोग बड़ी दुच लेते दिखाई दिया है ठीक है विनी के सुखल पर्यक से लेकर शत्राने की वीरपति की वलतक कवियों की प्रतिवा का विस्ताथ था प्रकृत के अनेक वित रूपों के साथ मन अधिकाल की जुरत नाकार थे वो प्रक्ट्रति का ऐसा वर्णन किया करते थे कि वो लगता था कि उनकी अपनी अव्यक्ति हो ताथ पर यहा है कि इस युग में एक साथ धार्मेक मनोवरतियों का साथ भी चित्रन मिलता है शंगार की सह सरक्ता दिखाई देती है वीरस के फ साहिती में कथी की विविता के साथ चंद प्रयोग की विविता भी रही है आधिकाल में आपको अनेकों अनेक चंदों का प्रयोग मिलेगा डॉक्तर हजारी प्रिशाद दुएदी ने चंद की द्रश्ट से कुछ सीमाय बनाई है उन्होंने इस लोग को लोकिक साहित लोकि क्या दिया है आपको नोड कर लेना है तो यहां पर वस्तुता दोहा चंद अवरंस में जनभासा से ही गया था इसलिए इस चंद को हिंदी का मुख चंद मानना चाहिए बिक्रमों वर्शी के चतु ठंग से डॉक्तर दुएदी ने अवरंस के नाम पर यह दोहा उद्धत कि किया है क्या कहा है दुएदी जी ने कहा है महां जाणि मिय लोडी अरू कोई हरी जामडू अणत लिसामल धाराहव हरू वरिसे तो मित्रों देखिए मुझे तो अवरंस भासा पढ़नी आती नहीं और मैं कभी पढ़ना भी नहीं चाहूंगी क्योंकि इसे कौन सिखाएगा और आप लोग भी साहद इतनी कठीन भासा पढ़ना और लिखना नहीं चाहेंगे कि ऐसी भासा पढ़ने हो लिखने से क्या फाइदा है जिसको जो है कोई समझ भी ही न पाए और उसमें इतनी कटुता हो कि पढ़ने में कोई रस भी न आ है तो मैं तो अभरंस भासा को पढ प्रवर्दियां ही प्रवर्दान है आपकी भावनाओं को समझती है यहां पर मैरी समझ में नहीं आता है कि इसका आरथ भी क्या होगा ओकी लेकिन एक उदाहरन के तोर पर मैंने आपको यह बता दिया है कि यहां पर यह दोहा जो है उद्वरत है ठीक है आरंबिक हिंदी और अभ्रंस को एक भासा मानने वाले विद्वान ही इस दोहे को अभ्रंस का उदाहरन मान सकते हैं आनिथा इसमें आरंबिक हिंदी की प्रवर्दियां ही प्रवर्दान है आदिकाल इन हिंदी साहिती में दोहा चंद इस प्रकार की हिंदी भासा का सबसे प् इतकाल से होती हुई आधनिक काल तक चली आई है डॉक्टर हजाई प्रिशादुएदी के मतानुसार क्या कहा है संस्कृत और प्राक्रत में तुक मिलाने की प्रथा नहीं थी दोहा चंद से ही तुक की प्रवर्ति आरंब हुई है वे इसी अभधन्स की प्रवर्ति बताते है तो यहाँ पे फ्रेक्ट जो जिसमें लाइनिंग है इसको भी आपको अंडरलाइन जो की है इसको भी आपको नोट करेना है वस्तुता यह जन भासा को की प्रवर्ति थी जो उसके साहितिक भासा वन्नी पर रचना का मुक्य अंग वन गई अभधन्स ने भी जनकंठ से ही इ दोहा सेली दे थी अभ्रंस ने अभ्रंस के बहुँ प्रचलित चंद तो यहाँ पर देखिए पंचर्टिका अरिल और उनके उनसे वने कडवक आधि थे देखिए यहाँ पर दोहा के साथ यह पंचर्टिका और अरिल और उनसे बड़े बने जो है कडवक यह अभ्रंस के ही प्रचलित जंद है जो हिंडी की आरिकाल इनसाहिती में दोहे के समान लोगप्री नहीं हुए अरिल की स्थान पर हिंधी में चौपाई का प्रियोग होने लगा आधिकार का रिंट स्विकार गिया है चौपाई के साथ दोहा रखकर कडवक बनाने की जो प्रथा सिद्धों ने अपने हिंदी रचनाओं में अरम की तो क्या है तो चौपाई के साथ दोहा जो रखा जाता है वही कडवक सैली है दोनों महाकवियों ने अपने कावियों की मुख सैली बनाया ठीक है जो आपके सिद्ध थे और फिर आगे जो और रचनाकार हुए है उन्होंने आज काली रासो कावियों में वीदस की विंजना के लिए छपपए, तोटक, तोमर, पदरी और नाराज का प्रियोग अधिया गया मित्रों यहाँ पे जो है आपके लिए ये टोफिक बहुत ही मैदपूर है यहाँ पे जो मैंने अभी पंचटिका, अरिल और ये सभी कड़वक जो बता हैं उनके साथ साथ आप छपपए, तोटक, तोमर, पदरी और नाराज जैसे जो छंद दिये गए है इन्हें भी आपक हो रहे थे, अधा कुछ विद्वान सेली की समानता के कारण रासो कावियों को भी अभ्रंस का कावि समझ बैठे थे, आलहा या वीर छंद, आलिकाल में दोहा के समान ही लोग प्रिय रहा होगा, जगनिक ने उसी लोग प्रियता को देखकर परमान रासों में उसे कावि की एक विसे सली बना कर प्रियोग किया है, जिसमें कड़वक सली का प्रियोग किया गया है, ओके, नेश्टे चंद के अत्रिक्त कथा कहने के धंकी भी, कुछ सिल्प पददियां इस काल में प्रिचलित रही है, इनमें कथानक रोडियों का महत्त है, रासों ग्रंथों में इस प्रकार की रोडियों का विसे स्प्रियोग मिलता है, सुक दूती देवी सक्तियां आदी इन रोडियों के साधन रहे हैं, ये रोडियां अब्रंश साहिति में भी मिलती है, संस्कृत साहिति भी इनसे अच्छूता नहीं रहा है, अधा हिंदी की आधिकाली इन साहितिय में इनका फ्रियोग काविरचना की एक सांस्कृतिक घोतक है जिसका आगे भी विकास होता रहा है इन्ही रोडियों में से एक महत्पून रोडि थी सम्वाल से लिए जिसे आगे चल कर तुलसी जैसे महा कवी ने भी अपनाया था अब आप समझ सकते हैं कि आज काल से भक्तिकाल म काविरचना की दो आने महत्पून सेलियों का भी आजिकाल में विकाल था जिने कुछ विद्वानों ने भासा की नाम से ही अभीत कर एक द्रहम पैदा कर दिया है ये सेलिया है डिंगल तथा पिंगल डिंगल कौन सी सेलिय है आपको बता दें यहां पे डिंगल एक करकस भा साहे व्रजभासे ही उते हैं तो ब्रज और अभांस का प्रयोग किया गया है वह पिंगल में किया गया है अब आप देखेंगी आदिकलित रचना verzण में डिंगल्सली का प्रयोग होता था तथा прям आới दिखते ही चाहितарणी कंभीण यडि व्र Presiddwar करता था पिंगल सैली लोग पुरी होती चली गई और उसका ब्रज भासा में विगलन हो गया जो लोग डिंगल को राजस्थानी भासा का परयाय मानते हैं वे भूल करते हैं वस्तुता राजस्थान की आजिकालियन साहित की भासा हिंदी की ये दोनों ही सैलियां चारणों भाटो प्रयुक्त होती थी तथा भक्तिकाल और रितिकाल में ही उनके प्रयोग की वस्षीन परंपरा चलती रही आज भी राजस्थान की काविरचनाव में इन दोनों सैलियों की परंपरा आपको जरूर मिलेगी सारांसिया है कि आधिकालिन हिंदी साहित्य अभ्धंस साहित के सम परवतिकालों के लिए उनके अनेक परंपराएं उनमें डाली गई है अनेक का विरूप तथा सैलियों सिल्प आधिकालिन साहित्य में प्रगट और पुष्ट हुए है अथा आधिकालिन को ही हिंदी साहित्य का एक सम्रध्य युग माना जा सकता है ठीक है तो ये जो है ठीक है तो आई होप ये क्लास आपको पसंद आएगी और आप लोग जो है इसे पसंद करेंगे और बताएंगे कि आपने इसमें कितना नया को सीखा है ओके क्योंकि ये जो है एक ऐसी बुक है जिसमें आपको नए फेक्ट और बहुत ही महत्पॉंड फेक्ट मिलते हैं यहा संपादन हुआ था 1893 में तो अमित्रों आप मैं आपको एक वार फिर से बता देती हूं कि अब यह हमारा आदिकाल यहां पे कंप्लीट हुआ है अब मैं आपको कल या फरसों में जो है इसके कोश्चन दूँगी तो आप लोग जो है 100 कोश्चन दूँगी जिनके मैं आंसर आपको नहीं बताऊंगी आप लोगों को उनके आंसर कॉमेंट वोक्स में बताना होगा 100 कोश्चन का प्रेक्टिसेट में आधिकाल से लेकर आऊंगी आप लोगों के लिए ओकी तो अगर आपको क्लास पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर कर दीजीगा और अपने दोस्तो में हैं तब ही आप हमारे साथ जुर सकते हैं और अपनी इस्टेडी को और बहतर बना सकते हैं ओके जितना ही आप सीरियस होके एक्जाम की तैयारी करेंगे सफलता आपको निश्चित रूप से उतनी ही जल्दी मिलेगी ओके तो मिलेंगे नेस्ट क्लास में और तब तक लि झाल